नमस्ते बच्चों, मैं Dr.Seema choudhary, सह आचार्य संस्कृत राजकीय महाविद्यालय बूंदी। kumarsambhava आपके प्रथम वर्ष के कोटा विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम में निर्धारित की गई है, जिसका पंचम सर्ग आपके सिलेबस में लगाया गया है। और अभी तक हमने सत्तावन श्लोकों का अध्ययन कर लिया है, उनके अर्थों की व्याख्या समझ ली है। उन सत्तावनवें श्लोक में जो पूर्व में अपन पढ़ेंगे हम लोग, ये अठावनवा श्लोक, उससे पूर्व का आपको मैं बता दूं कि प्रसंग क्या चल रहा है। पार्वती अत्यंत ही कठोर तपस्या कर रही है शिव को वरण करने के लिए, और उनकी कठोर तपस्या से प्रभावित होकर के तपोवन में एक वनीचरण, एक ब्रह्मचारी ने प्रवेश किया है। वो ब्रह्मचारी अपने कुछ प्रश्नों को जानने की जिज्ञासा रख रहा है। इस कारण से वो पार्वती से प्रश्न कर रहा है कुछ, और जिनका जवाब पार्वती ने अपने नेत्रों से ही के माध्यम से ही बता दिया है कि वो उसका जवाब उसकी सखियाँ देंगी। तो इस क्रम में जब रात्रि के ये बताया जा रहा है कि जो तीसरा भाग शेष रह जाता है, तो जरा सा जो समय बचता है उसमें भी यदि उनकी आंख लग जाती है तो उसमें भी वो अचानक ही जाग जाती हैं और ये कहती हैं कि हे नीलकंठ, तुम कहाँ जा रहे हो। इस प्रकार से वो बिना किसी को लक्ष्य करके वाणी बोलती रहती हैं और कल्पना में ही, गले में ही अपनी भुजाओं को डालती हुई भी जाग पड़ती हैं। ये अभी तक के श्लोकों में हमने अर्थ देखा है। अब इसके आगे आप ये श्लोक देखिए। यदा बुधैः सर्वगत त्वम् उच्यसे न वेत्सि भावस्थम स्थम इमं कथं जनम इति स्वहस्तो उल्लिखितश्च मुग्धया रहस्योपालभ्यत चंद्रशेखरः। यदा, अन्वय देखिए बच्चों इसका, यदा त्वं बुधैः सर्वगतः उच्यसे ततः भावस्थम इमं जनं कथं न वेत्सि इति मुग्धया स्वहस्तो उल्लिखितः चंद्रशेखरः रहसि उपालभ्यत।
तो वो कह रहे हैं कि यदा, जब हे भवा, भगवान, जब त्वम बुधै सर्वगतः उच्यसे, जो त्वम यानी तुमको, आपको सर्वगतः सर्वव्यापी कहा गया है, उच्चसे कहा गया है। किसके द्वारा कहा गया है? जो मनु इत्यादि महर्षि हैं, उनके द्वारा त्वम बुधई बुधई यानी जो विद्वत जन हैं, उनके द्वारा तुमको सर्वगतः उच्चसे सर्वव्यापी कहा गया है। ततः तब भावस्थम अपने पर स्थित मुग्ध हुए इमं जनम मेरे इस हृदय को आप कथम न वेत्सी, क्यों नहीं जानते हैं या समझते हैं। तो जो बुधई यानी पंडितों के द्वारा, जो मनु इत्यादि महर्षि हैं, उनके द्वारा आपको सर्वगतः उच्चसे, सभी स्थानों पर व्यापक यानी सर्वव्यापक माना गया है, सभी स्थानों पर आप विद्यमान हैं, ऐसा कहा जाता है। तो ततः यानी तो फिर भावस्थम प्रेम में संलग्न इमं यानी इस जन्म जन को अर्थात मुझको आप कथम न वेत्सी, क्यों नहीं जानते हैं। मुग्धया अपनी इस मुग्धया यानी इस प्रकार जो इति मुग्धया इस प्रकार से प्रेम में मुग्ध हुई भोली भाली वह पार्वती स्वहस्त उल्लिखितः अपने हाथ से ही उल्लिखित यानी बनाए हुए, चित्रित किए हुए चंद्रशेखर जो महादेव हैं, चंद्रशेखर महादेव शिव को रहस्य यानी एकांत में ही इस प्रकार का उपलभ्यत उलाहना देती थीं। जो चंद्रशेखर कहा गया है शिव के लिए, क्योंकि उन्होंने अपनी सर पर शिखाओं में चंद्रमा को चंद धारण कर रखा है, इसलिए शिव का एक नाम चंद्रशेखर भी है। तो फिर से इसका अर्थ देख लीजिए बच्चों। वो कह रही हैं पार्वती कि हे भगवान, यदा त्वं बुधे सर्वगतः उच्यसे, यदि जो मनु इत्यादि महर्षि हैं, बुध लोग हैं, विद्वत लोग हैं, पंडित लोग हैं, वो त्वम यानी आपको कैसा मानते हैं? सर्वगतः उच्यसे, सभी जगह व्यापक मानते हैं, सर्वव्यापी मानते हैं तो फिर ततः तो फिर भावस्थम, मेरे जो आप पर आप अपने पर मुग्ध इमं जनम, मेरे इस हृदय को कथम न वेत्सी, इस व्यक्ति को कथम न वेत्सी, किस प्रकार से नहीं जान पा रहे हैं। अर्थात पार्वती जो आप पर इतनी मुग्ध है उसको आप क्यों नहीं जान पा रहे हैं, जबकि आपके लिए कहा गया है कि आप सर्वव्यापक हैं या सभी बातों को जानते हैं। इस प्रकार से इति यानी इस प्रकार से मुग्धया भोली भाली वह पार्वती क्या करती थी, स्वहस्तो उल्लिखितः अपने हाथ से चित्रित चंद्रशेखरः महादेव को रहसी उपालभ्यत एकांत में उलाहना देती थी। यहाँ सर्वगतः सर्वव्यापी भगवान शिव को मनीषियों द्वारा सर्वव्यापक कहा गया है। वे सर्वत्र हैं, सबको जानने वाले हैं, ऐसा मनु आदि धर्मशास्त्रियों ने प्रतिपादित किया है। पार्वती की इस श्लोक में उन्माद अवस्था का चित्रण किया गया है कि किस प्रकार से वो उन्मत्त हो गई थी और अपने हाथ से शिवजी का चित्र बना करके उसे ही एकांत में उलाहना दे रही थी। यहाँ बुधई में बुध और कह और तृतीया बहुवचन है। भावस्थम में भाव, स्था और कह है। सर्वगतः में सर्वगतः सर्वगत कर्मधारय समास है। चंद्रशेखरः में चंद्रः शेखरे यस्य स चंद्रशेखरः बहुव्रीहि समास है। अब इससे अगला श्लोक आप देखिए। तदा च तस्या अधिगमे जगत्पतेर् पश्यद् अन्यं न विधिं विचिन्वती तदा सहास्माभिरनुज्ञया गुरौ रियं प्रपन्ना तपसे तपोवनम। इसका अन्वय देखिए बच्चों। जगतपतै तस्य अधिगमे अन्यं विधिं विचिन्वती यदा न अपश्यत् तदा गुरौ अनुज्ञया अस्माभिः सह तपसे तपोवनं प्रपन्ना।
इसका अर्थ आप देखिए कि जगतपते, जो इस संसार के स्वामी हैं, कौन है? भगवान शिव। तस्य अधिगमे, उस शंकर के प्राप्ति के लिए अन्यम विधिम, अन्य कोई विधि को, उपाय को न विचिन्वती, ढूंढती हुई उन्होंने, पार्वती ने जब कोई अन्य प्रकार का उपाय नहीं देखा तो उन्होंने क्या किया? यदा न अपश्यत, जब नहीं देखा उन्होंने किसी भी प्रकार का उपाय, तदा, तब उन्होंने क्या किया? गुरु अनुज्ञा, अपने पिता से आज्ञा लेकर के, अस्माभि सह तपसे तपोवनम प्रपन्ना, अस्माभि से हम लोगों के साथ इस तप से तप करने के लिए इस तपोवनम, तपोवन में प्रपन्ना आ गई या वहाँ उसको प्राप्त, तपोवन को प्राप्त किया। फिर से इसका अर्थ देख लीजिए कि जगतपति, जो जगत के पति हैं, स्वामी हैं भगवान शिव, उनकी तस्य अधिगमे, उन शिव की अधिगमे यानी प्राप्ति के लिए अन्यम विधिम, दूसरे किसी उपाय को विचिन्वती न यदा न, यदि उन्होंने नहीं देखा तो अपश्यत तदा, जब उन्हें इस प्रकार का कोई उपाय दिखाई नहीं दिया तो उन्होंने क्या किया? गुरु अनुज्ञया, अपने पिता की आज्ञा लेकर के अस्माभि सह, हम लोगों के साथ तप से तप करने के लिए तपोवनम प्रपन्ना, तपोवन को प्राप्त किया, अथवा इस तपोवन में तपस्या करने के लिए वो हम लोगों के साथ आ गईं। यहाँ पार्वती ने तपस्या करना क्यों प्रारंभ किया है, इसका कारण पार्वती की सखी ने इस श्लोक में अर्थ के माध्यम से बतलाया है। यहाँ अधिगमे में अधिगम और अप है, विचिन्वती में वि, ची और शत्री और नी प्रत्यय है, प्रपन्ना में प्र, पद और त प्रत्यय है, जगतपते में जगताम पति ही जगतपति ही षष्ठी तत्पुरुष का प्रयोग किया गया है। इस कारण से तस्य इसलिए जगतपते शब्द बना है। तपोवनम में तपसः वनम तपोवनम षष्ठी तत्पुरुष का प्रयोग किया गया है। अब इससे अगला श्लोक आप देखिए।
द्रुमेषु संख्या कृतजन्मसु स्वयं फलं तपः साक्षिषु दृष्टमेषु अपि न च प्ररोहा अभिमुखो अपि दृश्यते। मनोरथो अस्या शशिमौलि संश्रयः। इसका अन्वय देखिए। सख्या स्वयं कृत जन्मसु तपः साक्षिषु एषु द्रुमेषु अपि फलं दृष्टम, किंतु शशिमौलि संश्रयः अस्याः मनोरथः च प्ररोहा अभिमुखः अपि न दृश्यते। यहाँ सख्या जो सखी पार्वती के द्वारा स्वयं अपने द्वारा उत्पन्न किए गए कृत जन्मसु, जो उन्होंने कृत जन्मसु अपने द्वारा ही उत्पन्न किए हैं, स्वयं ने ही बढ़ाए हैं। कैसे बढ़ाए हैं? सींच सींच कर जल प्रदान करके उन तपः साक्षिषु, जो तप के साक्षीभूत हैं उनके, कि उन्होंने कितना कठोर तप किया है, ऐसे फलम यानी फलों को एषु द्रुमेषु अपि फलम दृष्टम, इन फलों पर भी उन्होंने क्या है, फल को देख लिया है, उस पर भी फल दिखाई देने लग गए हैं। लेकिन किंतु, लेकिन क्या हुआ है, परंतु जो शशि मौली संश्रयम, चंद्रमौली शंकर में लगे हुए जो भगवान शंकर हैं, उनके संबंध में मनोरथ का जो अंक अंकुर है, मनोरथ जो मेरा मनो मन का आ, मनोरथ है, उस रूपी बीज को प्ररोहाभिमुख अंक अंकुरोन्मुख, जिसमें कि अंकुर फूटता हुआ नजर आए, वैसा भी न दृश्यते, दिखाई नहीं पड़ रहा है। तो इसमें वो क्या कह रहे हैं कि जो पार्वती है सखी, उसने जो पौधों को सींच सींच कर बड़ा किया है, वो वृक्ष बन गए हैं अब, और वो उसकी तपस्या के साक्षीभूत भी हैं और उनमें भी फल दिखाई देने लगे हैं। लेकिन जो मेरे मन में उठे भगवान शंकर के संबंध में मनोरथ का अंकुर कोई भी दिखाई नहीं दे रहा है। शिव प्राप्ति संबंधी मनोरथ अंकुर होता हुआ भी दिखाई नहीं दे रहा है।
तो फिर से इसका अर्थ देखो बच्चों, सख्या, ये जो सखी पार्वती है उसके द्वारा स्वयं कृत जन्मसु, जिसने स्वयं ही कृत जन्मसु अपने द्वारा उत्पन्न किए हैं, अर्थात जल पिला पिलाकर जिसने पौधों को बड़ा किया है, ऐसे वो पौधे तपः साक्षिषु क्या हैं, तप के साक्षीभूत हैं कि पार्वती ने कितनी कठोर तपस्या की है। एषु द्रुमेषु अपि फलम दृष्टम, अब जब वो पौधे वृक्ष बन गए हैं तो एषु इन द्रुमेषु यानी वृक्षों में भी अपि फलम दृष्टम फल देख लिया गया है। किंतु लेकिन क्या हुआ है कि शशि मौली संश्रयः, जो भगवान शंकर के संबंध में अस्या मनोरथः, मेरा जो इसका जो मनोरथ है उसका तो प्ररोहाभिमुखम अपि न दृश्यते, अंकुर भी दिखाई नहीं दे रहा है कि अंकुर की भी उत्पत्ति हुई हो, वो भी नज़र नहीं आ रही है। तो ये जो श्लोक है बच्चों, इसमें ये बताया गया है कि बहुत समय हो जाने पर भी पार्वती को अपना मनवांछित पति रूप फल प्राप्त नहीं हुआ है। और ये जो बहुत समय हो गया है उसकी जानकारी हमें कैसे मिल रही है कि जो पार्वती ने सींच सींच कर छोटे पौधे थे उनको भी वृक्ष बना दिया है, जो कि उसकी तपस्या का के साक्षी भी हो गए हैं। तो इस अनुमान से हम ये कह सकते हैं कि समय बहुत निकल गया है, लेकिन फिर भी पार्वती को अपना मनोवांछित पति रूप फल प्राप्त नहीं हो पा रहा है। यहाँ तक कि मनोरथ में अंकुर का उद्गम भी दिखाई नहीं दे रहा है। यहाँ संश्रय जो है उसमें सम, श्री और अच प्रत्यय है। प्ररोह में प्ररोह और घ प्रत्यय है। कृत जन्मसु में कृतम जन्म येषां ते कृत जन्मानः तेषु कृत जन्मसु कहा गया है। तो आज ये जो तीन श्लोक हमने पढ़े हैं बच्चों, उसमें यही बताया गया है कि जो पार्वती है वो किस प्रकार से ये प्रार्थना कर रही है कि जब मनु आदि महर्षियों ने जब उन्हें शिव को सर्वव्यापी कहा है तो फिर वो अपने पर मुग्ध मेरे हृदय को क्यों नहीं जान पा रहे हैं। और ऐसा सोचती हुई वो भोली भाली जो पार्वती है अपने हाथ से चित्रित महादेव को बना करके एकांत में चित्र बना रही है महादेव का और उसको उलाहना दे रही है इस बात के लिए कि वो मेरे मन को क्यों नहीं जान पा रहे हैं।
और अगला जो श्लोक था उसमें ये बताया है कि जब शिव की प्राप्ति के लिए पार्वती ने किसी भी प्रकार का कोई उपाय और दूसरा नहीं देखा तो उन्होंने क्या किया, अपने पिता से आज्ञा ली और तप करने के लिए वो सखियों के साथ तपोवन में आ गईं। इसके अतिरिक्त जो अंतिम श्लोक है उसमें ये बताया गया है कि जब उन्होंने तप प्रारंभ किया तो उन्होंने जो छोटे-छोटे पौधे लगाए थे उनको वो जल सींचती थी हर रोज़, तो वो पौधे भी अब क्या हैं, बड़े-बड़े वृक्ष बन गए हैं। तो वो भी उनके तप के साक्षी हैं कि उन्होंने कितनी कठोर तपस्या की है। और वो पौधे जब अब वृक्ष बन गए हैं तो उनमें भी अब फल दिखाई देने लग गए हैं, उनमें भी अब फल आने लग गए हैं। लेकिन क्या है कि जो शिव हैं भगवान, उनके मनोरथ रूपी बीज जो भगवान शंकर हैं उनके संबंध में मनोरथ का जो पार्वती हैं उनके मन का की जो अभिलाषा है उसका अंकुर भी फूटता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। तो ये तीन श्लोकों का अर्थ आज हमने पढ़ा है बच्चों, और आशा करती हूँ कि आपको ये अर्थ समझ में आ गया होगा। अब इसके आगे हम अगली कक्षा में प्रारंभ करेंगे। साठ श्लोक तो हमने आज तक पढ़ ही लिए हैं, अब इसके आगे इकसठवां जो श्लोक है उससे हम अगली कक्षा में प्रारंभ करेंगे।